Hello and welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Phylum Rotifera के बारे में। Phylum Rotifera जो कि सुपर फाइलम एस्केलमिन्थीस के अंदर शामिल किया गया है, इसको Phylum Rotifera को आपको ध्यान में रखना है। सुपर फाइलम एस्केलमिन्थीस के अंदर शामिल किया गया है। Rotifera एक minor phylum है। minor phylum यानी एक हिंदी में कहें तो गौण फाइलम है, गौण संघ है। इसको minor phylum इसलिए कहा गया है क्योंकि इसके जो नंबर ऑफ स्पीसीज है कम पाई जाती है, साथ ही साथ इसका इकोलॉजी में रोल कम होता है, इसलिए इसको minor phylum कहा गया है। सबसे पहले हम इस शब्द का मतलब समझते हैं, Rotifera. Rotifera जो शब्द है वो ग्रीक भाषा के रोटा और फेरे से ओरिजिनेट हुआ है। रोटा का मतलब होता है व्हील एंड फेरे का मतलब होता है टू बियर, यानी जो व्हील जैसी स्ट्रक्चर धारण करे। व्हील यानी आप यूँ समझ सकते हैं कि टायर के समान संरचना धारण करे या घूमते हुए चक्र के समान जो दिखाई पड़े उनको व्हील और एनिमल्स कहते हैं। क्योंकि यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हैं ये आगे का पोर्शन है इस एनिमल का, तो इस आगे वाले पोर्शन में जो आपको कोरोना जो दिखाई पड़ रहा है, जो आगे की तरफ जो स्ट्रक्चर्स है, लोब लाइक जो स्ट्रक्चर है, उसके ऊपर सीलिया पाए जाते हैं। इन सीलिया में मूवमेंट होता है और ये मूवमेंट जब होता है तो ये टायर जैसे घूम रहा हो उस तरह, यानी व्हील जैसे घूम रहा हो उस तरह हमें दिखाई पड़ता है। So commonly known as wheel animals, इनको व्हील एनिमल्स भी कहा जाता है, चक्र जंतु भी कहा जाता है और व्हील एनिमक्यूल्स और व्हील, अ, जंतुक भी कहा जाता है। एनिमक्यूल्स जो शब्द है वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जीवों के लिए यूज़ किया जाता है, यानी सूक्ष्म जो जीव होते हैं उनके लिए प्रयुक्त किया जाता है। यहाँ सूक्ष्म जीव का आशय है जिनको हम माइक्रोस्कोप की सहायता से देख पाते हैं, उनके लिए एनिमक्यूल्स वर्ड लिया जाता है। तो इनको व्हील एनिमक्यूल्स इसलिए कहा गया है क्योंकि ये छोटे होते हैं और इनको माइक्रोस्कोप की सहायता से हम देखते हैं, व्हील इनकी आकृति होती है। These animals are describe by John Harrison. इनको जॉन हैरिसन द्वारा डिस्क्राइब किया था 1696 में। जैसे कि आप यहाँ पर ये माइक्रोस्कोप के अंडर में रखी गई एक फोटोग्राफ दिखाई गई है, ये इसका एक एग्जाम्पल है, Rotifera का एक एग्जाम्पल है रोटेरिया।
इसके अलावा आप अगर रोटीफेरा के एक सैंपल डायग्राम को देखना चाहते हैं, एक सैंपल एग्जाम्पल को देखना चाहते हैं, तो इस तरह के ये दिखाई पड़ते हैं, जिसमें आगे की तरफ माउथ होता है और कोरोना इसकी जो खास इस फाइलम का करेक्टरिस्टिक्स रखती है। सेरिब्रल गैंग्लिया यानी इसमें नर्वस सिस्टम डेवलप होता है। मैस्टिक पाया जाता है, मैस्टिक आगे हम समझेंगे कि क्या है। डाइजेस्टिव ग्लैंड यानी इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है। सिलोम इसमें सूडोसिलोम दिखाई पड़ती है। स्टोमक इनमें पाया जाता है। इंटेस्टाइन आगे स्टोमक इंटेस्टाइन में खुलता है एंड एनस यानी माउथ और एनस का पाया जा रहा है। फुट एंड टोय भी पाए जाते हैं। अब हम एक पिक्चर के माध्यम से इसको हम समझना चाहते हैं कि वास्तव में रोटीफेरा जब ये पानी में रहते हैं तो किस प्रकार से अपनी एक्टिविटी करते हैं, तो एक, अ, पिक्चर के माध्यम से इसको समझते हैं। इस डायग्राम में आप देखिए, ये एक रोटीफेरेंस है जो अपने सीलिया की मूवमेंट की सहायता से आसपास जो भी छोटे-छोटे जीव हैं, जैसे बैक्टीरिया हो सकते हैं, एल्गी हो सकती है, उनको अपना भोजन बना रहा है। आप देख पा रहे होंगे हेड की पोर्शन की तरफ इसके सीलिया मूवमेंट कर रहे हैं। एक और हम पिक्चर देखना चाहते हैं ताकि हम इनके बारे में अच्छे से फेमिलियर हो जाएं। इसमें भी आप देखेंगे तो आपको इस रोटीफेरेंस में ये आगे की तरफ, आ, सीलिया मूवमेंट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो ये अपनी बॉडी को मूवमेंट भी करते हैं। इनकी बॉडी में मूवमेंट किस तरह से होता है, क्योंकि इनमें मसल्स पाई जाती है, इसलिए इनमें मूवमेंट भी होता है। आगे हम एक एक करेक्टर्स को हम विस्तार से भी समझेंगे। अभी तो आपको समझने के लिए इस तरह के रोटीफेरेंस होते हैं, आपको जीवों के बारे में जानकारी हो जाए इसलिए ये बताया गया है। अब हम एक एक करेक्टर के बारे में समझते हैं। सबसे पहले हम Phylum Rotifera, जिसको हम संघ रोटीफेरा के नाम से जानते हैं, इसके जनरल करेक्टर्स यानी इसके सामान्य लक्षणों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। First of all number of species की बात करें, लगभग 2049 स्पीसीज रिपोर्ट की गई है थ्रू आउट the world. संसार भर से इसकी दो हज़ार उनचास स्पीसीज रिपोर्ट की गई है, यानी इनकी संख्या एक तरह से हम कमी मान सकते हैं, क्योंकि कमी 2000-3000 कोई ज़्यादा नहीं होती है अगर हम नंबर ऑफ स्पीसीज की बात करें, ये इसलिए ये minor phylum भी है। हैबिटाट की बात करें तो यानी ये कहाँ पर ये पाए जाएंगे, तो found in ponds, lakes, streams, rivers, in area में ये पाए जाते हैं। और ये सब स्रोत क्या हैं, फ्रेश वाटर के स्रोत हैं। तो ये किस तरह के वाटर में पाए, पाए जाएंगे, फ्रेश वाटर में पाए जाएंगे। रेयरली इन मैराइन वाटर, बहुत ही कम रेयर एग्जाम्पल होंगे जो कि मैराइन हैबिटाट में देखने को मिलते हैं। हैबिट इनका देखें, हैबिट कैसा होगा, अभी हमने देखा कि ये आराम से घूमते हुए पाए जा रहे थे, तो ये फ्री स्विमिंग होते हैं।
सेसाइल होते हैं। सेसाइल का मतलब एक जगह स्थिर अवस्था में भी पाए जाते हैं। अब इसका क्या मतलब है, स्थिर अवस्था में कैसे पाए जाएंगे? आप यहाँ पर ये डायग्राम जो देख रहे हैं उसके लास्ट का जो पोर्शन है जिसको हम टोई कह रहे हैं, ये इस एनिमल को किसी सरफेस पर, किसी जगह पर चिपकने में मदद करता है। तो ये एक जगह चिपक कर रह भी सकते हैं, तो इसलिए इनको सेसाइल भी कहा जाता है, सेसाइल भी होते हैं ये। सॉलिटरी यानी एकल रहते हैं और कॉलोनी बनाकर भी रह सकते हैं। देखो, सॉलिटरी जब वो फ्रीली मूव करते हैं इसका मतलब वो सॉलिटरी हैं। अगर वो बहुत समय के लिए एक जगह चिपके हुए पाए जाते हैं तो उनके साथ में और दूसरे उनके साथी आके वहाँ पर रुकते हैं, तो वो कॉलोनी बनाकर भी रहते हैं। तो दोनों तरह की पॉसिबिलिटी यहाँ पर पाई जाती है। साइज़ इनका देखें तो ये माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स हैं जिनको हम सूक्ष्मदर्शी की सहायता से ही हम इनको देख सकते हैं। इनकी जो साइज होती है लगभग 50 माइक्रोमीटर से लगभग 2 मिलीमीटर तक इनकी साइज होती है। बॉडी फॉर्म्स, बॉडी ऐसा इनका रूप कैसा होता है तो ये सेक लाइक टू स्फेरिकल, ये सेक थैले के समान हो सकते हैं, स्फेरिकल गोलाकार हो सकते हैं, सिलेंड्रिकल हो सकते हैं, बड़े हो सकते हैं, थोड़े से फैले हुए हो सकते हैं या चपटे भी हो सकते हैं, लॉन्ग सिलेंड्रिकल अलग-अलग आकार में ये दिखाई पड़ते हैं। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो organ grade of body organisation पाया जाता है, यानी इसमें अंग विकसित हो जाते हैं। लोकोमोशन, गमन की बात करते हैं अब। There are two kinds of locomotion. इन जीवों में यानी रोटिफेरेंस में दो प्रकार का लोकोमोशन देखने को मिलता है, गमन देखने को मिलता है, यानी लोकोमोशन रोटिफेरेंस में पाया जाता है। पहला प्रकार है ciliary activity on corona. Corona के ऊपर यानी इनके हेड के ऊपर ये जो कोरोना है इसके ऊपर ये जो सीलिया पाए जा रहे हैं, इनमें जब मूवमेंट होता है तो पूरे जीव में भी मूवमेंट होता है, यानी पूरा इनका जो शरीर है वो भी आगे मूव करता है। तो एक तो हो गया सीलियरी, सीलिया की सहायता से मूवमेंट करना। दूसरा हो जाता है crawling by use of foot. ये जो फुट आपको दिखाई पड़ रहा है इसकी सहायता से भी ये धीरे स्लोली स्लोली क्राउलिंग करते हैं, गमन करते हैं। Pedal gland secrete adhesive material. जो पीडल ग्लैंड्स हैं फुट के ऊपर की तरफ जो आपको ये स्ट्रक्चर जो दिखाई पड़ रही है, ये जो आपको ग्लैंड्स जो दिखाई पड़ रही है, ये कुछ एडेसिव सिक्रीट करती है, ये चिपकने वाला सब्सटेंसेस पदार्थ सिक्रीट करती है, which comes out on the foot, जो कि फुट से बाहर आता है और इनको चिपकने में भी और गमन करने में भी मदद करता है। अब हम और कैरेक्टर्स की आगे तरफ बढ़ते हैं। जर्म लेयर की बात करें तो ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल होते हैं, यानी इनमें थ्री लेयर्स पाई जाती है। आप इनके नाम आप अच्छे से जानते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि प्लेटियलमिन्थीस से, अ, मीजोडर्म का शुरुआत हो जाती है, तो इनमें एक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड एंडोडर्म पाई जाती है। यहाँ पर मीजोडर्म भी पाई जा रही है, इसलिए ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल होते हैं। बॉडी सिमेट्री यानी शरीर की सममिति की बात करें तो बाइलेटरल सिमेट्रिकल एनिमल्स होते हैं। शरीर को दो इक्वल पार्ट्स में एक ही प्लेन से डिवाइड किया जा सकता है, विभाजित किया जा सकता है। ये बाइलेटरल सिमेट्री एनिमल्स होते हैं। नेक्स्ट है body plan. Tube within tube body plan इनमें पाया जाता है, यानी एक ट्यूब के अंदर दूसरी ट्यूब के तहत इनमें बॉडी प्लान पाया जाता है, यानी माउथ और एनस इनमें पाया जाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि माउथ और एनस और ट्यूब विद इन ट्यूब, एक ट्यूब के अंदर एक और ट्यूब का पाया जाना इस तरह को बताता है कि पूरा शरीर को एक ट्यूब माना जाता है और इस शरीर नुमी शरीर का जो रूप है वो एक ट्यूब के समान माना गया है और इस शरीर के अंदर एक ट्यूब जो कि हमारी एलिमेंट्री कैनाल और इन जीवों में भी एलिमेंट्री कैनाल जो कि माउथ से शुरू होकर एनस पर ख़त्म होती है। तो शरीर को एक ट्यूब और उसके अंदर इंटेस्टाइन को एक ट्यूब माना गया है, तो इसलिए इनको tube within body, tube with body plan कहा जाता है। बॉडी सिलोम की बात करें यानी शरीर की देह गुहा की बात करें तो इनमें सिलोम तो पाई नहीं जाती है, ट्रू सिलोम नहीं पाई जाती है, ये सुडो सिलोमेट होते हैं। इनमें आभासी देह गुहा पाई जाती है क्योंकि ये एक ही तरफ से मीजोडर्म से घिरी हुई होती है, दोनों तरफ से मीजोडर्म से घिरी हुई कैविटी नहीं पाई जाती है। सेगमेंटेशन यानी शरीर में खंडी भवन इनमें नहीं देखने को मिलता है, यानी ये अनसेगमेंटेड होते हैं, इनका शरीर जो होता है अनसेगमेंटेड होता है। बॉडी वाल की बात करें यानी शरीर के ऊपर जो भित्ति पाई जा रही है वो कैसी होती है, तो वेल डेवलप क्यूटिकल के फॉर्म में प्रेजेंट होती है, इनमें क्यूटिकल पाई जाती है और क्यूटिकल, a cuticle is secreted by the epidermis. Epidermis की जो सेल्स हैं वो इस क्यूटिकल का सिक्रीशन करती हैं। The epidermis is a syncytium. Epidermis जो होती है वो सिंसियम होती है, यानी एक ही सेल के अंदर बहुत सारे केंद्रक पाए जाते हैं। इस कंडीशन को हम सिंसियम कंडीशन कहते हैं। समटाइम्स क्यूटिकल मोर थिक, कुछ समय यानी कभी कभार जो क्यूटिकल होती है बहुत मोटी हो जाती है, जिसको स्पेशली यहाँ पर नाम दिया जाता है लोरिका। लोरिका ए मतलब हम इसका इस तरह समझ सकते हैं कि लोरा एक तरह की प्रोटेक्टिव लेयर और सपोर्टिंग लेयर है जो कि वास्तव में क्यूटिकल का ही थिक रूप होता है, उसी को हम लोरिका कहते हैं। आप यहाँ इन डायग्राम की मदद से भी इन एनिमल्स के बारे में समझ सकते हैं कि ये किस तरह के दिखाई पड़ते हैं। नेक्स्ट हम बॉडी स्ट्रक्चर की बात करें, इनका बॉडी किस तरह का होता है। Their body can be clearly divided into three region. इनके शरीर को हम तीन रूप में डिवाइड कर सकते हैं। आगे की तरफ का जो भाग होता है वो हेड पार्ट कहलाता है, इसके बाद में ये जो पार्ट है वो कहलाता है इसका ट्रंक पार्ट, एंड लास्ट में जो बचा हुआ पार्ट होता है वो कहलाता है फुट पार्ट।
तो ये इसके बॉडी को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। There is a prominent circular array of cilia at the anterior end of the animals. In animals के आगे की तरफ एक सर्कुलर अरे में, एक, अ, वर्ताकार पंक्तियों में सीलिया लगे हुए होते हैं। That look like a rotating wheel, जो कि एक घूमते हुए पहिए के समान दिखाई पड़ते हैं। ये जो है, ये जो आपको कोरोना जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, इनके ऊपर ये जो सीलिया पाए जा रहे हैं, इनमें एक, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरह से इनमें एक के बाद एक में मूवमेंट होती है। एक साथ इन सीलिया में मूवमेंट नहीं होती है, एक के बाद एक, दूसरे में, फिर तीसरे में, फिर चौथे में, तो इनमें एक के बाद एक में मूवमेंट होने की वजह से ये किसी एक, अ, टायर में, टायर जैसे घूम रहा हो, इस तरह के दिखाई पड़ते हैं। तो ये, अ, इसके हेड रीजन में इस तरह की स्ट्रक्चर पाई जाती है। This is known as trochal disc और कोरोना। इसको हम ट्रोकल डिस्क और कोरोना कहते हैं। Anterior end with ciliary disc, anterior end में सीलियरी डिस्क जिसको हम कोरोना कहते हैं, ये वास्तव में व्हील ऑर्गन होता है। इसका यूज़ क्या होता है? Use for feeding and locomotion. इस कोरोना का वास्तव में यहाँ पर क्या यूज़ होता है? फीडिंग और लोकोमोशन से होता है। यहाँ कोरोना अभी वर्तमान में जो डिजीज़ पेंडेमिक चल रही है, महामारी जो चल रही है, उसी से, अ, उसी का समान हमें लग रहा है। कोरोना वास्तव में जो शब्द है उस वो यूज़ किया जाता है एक ताज के लिए, जो कि एक आप सिंहासन के रूप में, एक ताज के रूप में समझ सकते हैं। तो ये इनके स-, जो हेड पोर्शन है उसमें एक ताज के समान दिखाई पड़ते हैं, इसलिए इसको नाम दिया गया है। कोरोना की स्ट्रक्चर भी एक ताज के समान होती है, इसलिए उसको कोरोना नाम दिया गया है। अब हम वापस अपने Phylum Rotifera में बात करते हैं। पोस्ट एनल टेल और with two toes. Post anal tail पाई जाती है, या हम यूँ कहें उसमें दो टोय स्ट्रक्चर पाई जाती है, और इन स्ट्रक्चर के साथ में and adhesive glands for attachment, और एडेसिव ग्लैंड्स भी पाई जाती हैं। यानी इसमें पाई जा रही है एक तो पीडल ग्लैंड्स, जो कि एडेसिव ग्लैंड्स के नाम से भी जानते हैं इनको। फुट पाया जाता है और आगे की तरफ इनकी ब्रांचेस टोय जिसको हम कहते हैं वो पाए जाते हैं। Body contain longitudinal and transverse muscles band and strands. Body में लॉन्गिट्यूडनल मसल्स पाई जाती है और ट्रांसवर्स मसल्स पाई जाती है, यानी, आ, ये जो बैंड्स के रूप में पाई जा सकती है। बैंड का यहाँ पर आशय ये है कि वो अगर बहुत सारे स्ट्रैंड यानी उसके लॉन्गिट्यूडनल मसल्स के बहुत सारे, आ, फाइबर्स आपस में जब एक साथ पाए जाते हैं तो वो एक बैंड्स के रूप में पाए जाते हैं, लेकिन अगर वो सिंगल फॉर्म में पाए जाते हैं तो वो स्ट्रैंड्स के रूप में पाए जाते हैं।
तो ये बॉडी स्ट्रक्चर की बात हुई। अब हम इनके डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करते हैं, इनके पाचन तंत्र की बात करते हैं। तो हमने समझा कि इनमें बॉडी जो प्लेन पाया जाता है वो tube within tube body plane पाया जाता है। तो इसका मतलब एक, अ, एंड पर माउथ पाया जाता है और दूसरे एंड पर एनस पाया जाता है। इसका मतलब यहाँ पर कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट पाई जाती है, यानी कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट इनमें प्रेजेंट होती है। एक तरफ माउथ और दूसरी तरफ एनस इनमें पाया जाता है। Coronal cilia create a current that sweep food into the mouth. Coronal जो सीलिया, हमने एक पिक्चर के माध्यम से इसको समझा था कि कोरोनल जो सीलिया है, यानी हेड के आगे हेड पर जो कोरोना के ऊपर जो सीलिया पाए जा रहे हैं, उनमें जब मूवमेंट होता है तो एक करंट उत्पन्न होता है और करंट की वजह से एक जो कैविटी का फॉर्मेशन होता है, तो वहाँ जो भी फूड होता है आसपास वो इनके द्वारा अंदर माउथ में ले लिया जाता है। Digestive system with a grinding organ, इनके डाइजेस्टिव सिस्टम में एक ग्राइंडिंग ऑर्गन पाया जाता है। मेस्टेक्स, जिसको हम मेस्टेक्स कहते हैं, ये मेस्टेक जो होता है line with the strong cuticle, जो कि अंदर की तरफ से एक क्यूटिकल से घिरा हुआ होता है। हम यूँ कहें जैसे कि ये माउथ है, माउथ के आगे इसका जो फेरिंग्स जो रीजन होता है तो उसके आगे की तरफ मेस्टेक्स पाया जाता है। मेस्टेक्स के अंदर का जो आवरण होता है वो क्यूटिकल से घिरा हुआ होता है और ये हार्ड स्ट्रक्चर होती है। मेस्टेक्स के पास में जो, अ, मसल्स पाई जाती है और इस वजह से इनमें घर्षण होता है और ये भोजन के टुकड़े करने में भी मदद करते हैं। इसके अलावा the pharynx has a powerful muscular wall, इसके पास पावरफुल मस्कुलर वाल पाई जाती है। कंटेंस टिनी, और इसके अलावा मस्कुलर, अ, जिसको हम कह रहे हैं मस्कुलर, एक्चुअली, अ, जो ये फेरिंग्स है काफ़ी, अ, हाईली मस्कुलर होता है ताकि ये भोजन को आगे पीछे करने में मदद करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक और स्ट्रक्चर पाई जाती है, कंटेंस टीनी, एक छोटी कैल्सिफाइड कैल्शियम से बनी हुई जो लाइक जबड़े के समान संरचना पाई जाती है, जिसको यहाँ पर ट्रॉफी कहते हैं। ये ट्रॉफी क्या करती है, ये भोजन को क्रश करने में, टुकड़े टुकड़े करने में मदद करती है। यानी मैस्टेक्स के साथ में जुड़ी हुई स्ट्रक्चर जिसको हम, अ, ट्रॉफी कहते हैं, ये, अ, इसका सिग्निफिकेंस है। Which are the only fossilizable part of rotiferans. Rotifera में जो फोसिलाइज जो पार्ट होता है वो सिर्फ ट्रॉफी पार्ट होता है। यानी ये अगर हम किसी फॉसिल्स की स्टडी करते हैं तो फॉसिल्स रोटिफेरेंस में सिर्फ ट्रॉफी हमें वहाँ पर मिल सकती है। जैसे कि आप यहाँ पर डायग्राम में भी देख सकते हैं, ये अलग-अलग प्रकार की यहाँ पर ट्रॉफी दिखाई पड़ रही है जो अलग-अलग जातियों में पाई जाती है।
फूड की बात करें कि इनका रोटीफेरेंस का फूड कैसा होगा, भोजन कैसा होगा। हम ये तो जानते हैं कि ये माइक्रोस्कोपिक होते हैं, तो इनका भोजन भी माइक्रोस्कोपी होगा। तो food, uh, is of microscopic bacteria, जो कि माइक्रोस्कोपिक बैक्टीरिया होंगे, प्रोटोजोन्स होंगे और एल्गी होंगे। यानी यहाँ पर ये भी खुद भी सिंगल सेल वाले या दो चार सेल वाले जीव को ही हम फूड बना पाते हैं। ये undigested food enter into cloaca, जो अब बिना पचित जो इसमें जो भोजन होगा वो क्लोइका में आ जाता है और क्लोइका से बाहर कर दिया जाता है। क्लोइका वर्ड एक्चुअली जब थ्री डिफरेंट सिस्टम की जब ओपनिंग होती है एक ही जगह, तो उस सैक लाइक स्ट्रक्चर को हम क्लोइका कहते हैं। क्लोइका में हम यूँ समझ सकते हैं कॉमन कैविटी फॉर एक्सक्रीटरी, यानी एक्सक्रीशन के लिए एक कैविटी, रिप्रोडक्शन की कैविटी यानी रिप्रोडक्शन की ओपनिंग भी यहीं पर होती है, और डाइजेस्टिव सिस्टम यानी जो भी अनडाइजेस्टेड फूड होगा वो भी यहीं आकर इकट्ठा होता है। तो ये जो संरचना होती है वो क्लोइका कहलाती है। तो इस डायग्राम के माध्यम से हम इसको समझ सकते हैं। यहाँ माउथ है, उसके बाद मैस्टेक है, यहाँ पर इनमें सलाइवरी ग्लैंड्स भी देखने को मिलती है, गैस्ट्रिक ग्लैंड जिसको हम स्टोमक में पाई जाती है, ये स्टोमक है इसका काफ़ी बड़ा, इसके बाद में स्टोमक की ओपनिंग होती है इंटेस्टाइन में, इंटेस्टाइन के आगे ओपनिंग हो जाती है एनस में। जो अनडाइजेस्टेड जो फूड होगा वो क्लोइकल ब्लेडर में, या हम इसे, अ, क्लोइका भी कह सकते हैं, वहाँ पर आके शरीर से बाहर कर दिया जाता है। अब हम समझते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम इनमें नहीं पाया जाता, एब्सेंट होता है। रेस्पिरेशन सिंपल डिफ्यूजन से, यानी इनमें गैसों का जो आदान प्रदान होगा सामान्य विसरण की प्रक्रिया के द्वारा होगा। एक्सक्रीटरी सिस्टम कैसे होगा, इनमें एक्सक्रीटरी सिस्टम के लिए प्रोटोनेफ्रिडिया पाए जाते हैं और protonephridia and two protonephridial tubes भी पाई जाती हैं। दो बड़ी प्रोटोनेफ्रिडियल ट्यूब पाई जाती है which empty into a bladder, जो कि ब्लेडर में आकर एम्प्टी करते, जो भी इनका, अ, वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो उसको ब्लेडर में आके छोड़ दिया जाता है। ये अमोनोटेलिक होते हैं, अमोनो यानी ये अपने जो एक्सक्रीटरी जो प्रोडक्ट होते हैं अमोनिया के रूप में सिक्रीट करते हैं। सेंस ऑर्गन के रूप में इनमें एंटीने पाए जाते हैं और आई स्पॉट पाए जाते हैं, इनमें थोड़ा सा लाइट का सेंस करने की कैपेसिटी पाई जाती है। Nervous system, nervous system of three major ganglia, तीन बड़े मेजर गैंग्लिया पाए जाते हैं एंड नर्व्स पाई जाती है। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं ये इनमें नर्व्स का जाल दिखाई पड़ रहा है। ये आगे की तरफ जो येलो कलर में जो दिखाई पड़ रहा है ये इनका ब्रेन है और ये मैस्टेक्स फ्लेक्सेस यानी इनके बाद में इनमें पूरी बॉडी में ये सप्लाई बताई गई है।
अब हम इसका इम्पोर्टेंट पार्ट जो कि रिप्रोडक्शन है उसके बारे में हम समझते हैं। ये इम्पोर्टेंस इसलिए है क्योंकि यहाँ पर हमें एक स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलता है, that is the parthenogenesis. यहाँ पर रिप्रोडक्शन में यानी इनके प्रजनन में सेक्सुअल, लैंगिक एंड एसेक्सुअल यानी अलैंगिक जनन दोनों ही देखने को मिलते हैं। यहाँ पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के रूप में इनमें पार्थिनोजेनेसिस पाया जाता है। क्या होता है उसको हम समझेंगे। Parthenogenesis is the most common method of the reproduction in rotiferans. सबसे ज़्यादा जो कॉमन होता है यानी इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन अनकॉमन होता है, लेकिन सेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन है उनमें पार्थिनोजेनेसिस कॉमन होता है। डायोसियस, ये डायोसियस दो पर डिपेंड होते हैं, मीन्स दो मेल एंड फीमेल जो बॉडी होती है वो अलग-अलग होती है, या हम यूँ कहें कि ये यूनिसेक्सुअल होते हैं, एक लिंगी ये होते हैं। एंड डाइमॉर्फिक, इसके अलावा इनका द्विरूप पाया जाता है, यानी मेल एंड फीमेल को आप बाएँ रूप से बाहरी आकारी के आधार पर आप पहचान सकते हैं कि मेल कौन सा है एंड फीमेल कौन सा है। जनरली मेल्स स्मॉलर होते हैं एंड फीमेल्स लार्ज होते हैं। Many species are parthenogenic and exhibit haplodiploidy, यानी अधिकांश जो जातियाँ, क्योंकि इनमें कॉमन है पार्थिनोजेनेसिस, पार्थिनोजेनेसिस जिसमें हम इसको समझेंगे कि क्या होता है। हैप्लोडिप्लोइडी इसमें पाई जाती है, यानी पार्थिनोजेनेसिस के कई प्रकार होते हैं, उसमें से एक प्रकार है हैप्लोडिप्लोइडी पार्थिनोजेनेसिस में पाई जाती है। ये क्या होता है? A method of gender determination. Haplodiploidy वास्तव में यहाँ पर क्या है, पार्थिनोजेनेसिस का एक टाइप है जो कि जेंडर डिटर्मिनेशन में हेल्प कर रहा है, in which a fertilize egg develop into female. इसमें अगर जो फीमेल के द्वारा जो अंडे दिए जाते हैं अगर वो फर्टिलाइज एग होंगे तो उनसे फीमेल का निर्माण होता है, and unfertilize unfertilize egg develop into male. और अगर एग फर्टिलाइज नहीं होते हैं तो वो मेल का फॉर्मेशन करते हैं, नर का निर्माण करते हैं। बहुत ही सरल सा कंसेप्ट है। पार्थिनोजेनेसिस में एक ही इंडिविजुअल पार्टिसिपेट करता है, इसका मतलब वो एक तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, अलैंगिक जनन होता है। इस प्रकार की विधि में फीमेल के द्वारा जो अंडे दिए जा रहे हैं उनसे मेल या फीमेल का निर्माण होता है। अगर फर्टिलाइज एग का निर्माण किया जाता है तो वो फीमेल का निर्माण करता है, और अगर अनफर्टिलाइज एग से मेल का डेवलपमेंट होता है तो ये मैकेनिज्म किस तरह की है, ये हैप्लोडिप्लोइडी। हैप्लोइड तो मेल होगा, सॉरी हैप्लोइड डिप्लोइड, क्योंकि एक तरफ अनफर्टिलाइज है और दूसरी तरफ फर्टिलाइज एग, तो इस तरह से ये इसमें हैप्लोडिप्लोइडी जो पार्थेनोजेनेसिस है वो देखने को मिलता है। डेवलपमेंट इन, इनमें डायरेक्ट होता है, यानी लार्वा अवस्था नहीं पाई जाती है। These animals are eutely, इनमें यूटेली देखने को मिलती है। अगर हम ऑल ओवर इनकी संख्या की बात करें तो 900 से 1000 सेल्स हमें काउंटिंग में इनमें देखने को मिलती है। एग्जाम्पल हम इनके देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स में सबसे पहले है फिलोडीना, ये आप ध्यान रखेंगे फिलोडीना। नेक्स्ट है एस्प्लेंकना, एस्प्लेंकना, रोटेरिया। रोटेरिया को हमने फर्स्ट स्लाइड में भी हमने देखा, इसकी पिक्चर भी देखा। Then है हाइडेटीना, हाइडेटीना ये भी आप ध्यान रखेंगे, रोटे, ए, रोटेरिया भी आप ध्यान रखेंगे। Then है डेलोइडिया, नेक्स्ट है मोनोगोनाटा, नेक्स्ट है ब्रेकियोनस, नेक्स्ट है स्पेडेला और लास्ट जो है वो है यूक्लानस, यूक्लानस लास्ट इसका एग्जाम्पल है। अब हम इसके कुछ एग्जाम्पल को पिक्चर के माध्यम से समझते हैं। ये को इस प्रकार के ये रोटीफेरेंस हमें देखने को मिलते हैं। आप इनको, इनसे फेमिलियर हो जाएं, इसलिए मैंने आपके लिए ये पिक्चर यहाँ पर डेमोस्ट्रेट की है। ये कोई, अ, सिंपल, अ, कैमरे से फोटोग्राफ नहीं ली हुई है, ये माइक्रोस्कोप के अंडर में रखकर फिर फोटोग्राफ ली गई है। तो आप इन माइक्रोस्कोपिक एनिमल को इतना बड़ा देख पा रहे हैं। अब हम इसके क्लासिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। ब्रीफली मैं इसके बारे में बताऊंगा आपको। Phylum Rotifera divided into three class. Phylum Rotifera को थ्री क्लास में डिवाइड किया गया है। क्लास जो फर्स्ट है वो है मोनोगोनोंटा, मोनोगोनोंटा इसकी फर्स्ट क्लास है। Then class second है Bdelloidea is the second class, जिसके नाम से भी एक एग्जांपल हमने जाना है। Then है थर्ड जो क्लास है साइसोनीडिया, साइसोनीडिया, ये तीन इसकी क्लास है। अब एक छोटा सा पार्ट इसका और करते हैं cover, that is the significance of Rotifera. Rotifera का सिग्निफिकेंस क्या होता है ये हम समझते हैं। Rotiferans are an important part of fresh water zooplanktons. ये एक तरह के प्लैंकटॉन होते हैं। प्लैंकटॉन्स क्या होते हैं पहले हम वो समझते हैं। Planktons are the diverse collection of organism found in water. ये अलग-अलग प्रकार के ऑर्गेनिज्म का एक ग्रुप होता है जो कि पानी में पाए जाते हैं। यहाँ पर पानी को मैंने स्पेसिफाई नहीं किया है, ये फ्रेश वाटर में भी पाए जा सकते हैं एंड मैराइन वाटर में भी पाए जा सकते हैं, यानी स्वच्छ जल में भी पाए जा सकते हैं और समुद्री पानी में भी पाए जा सकते हैं। That are unable to propel themselves against a current, जो कि अपने आप को करंट के विपरीत धकेलने में सक्षम नहीं हो पाते हैं। या मैं सिंपल सा यूँ कहूँ कि अगर जब पानी में करंट उत्पन्न होता है, एक फ्लो चल रहा होता है, तो उसके अगेंस्ट में ये तैर नहीं पाते हैं, तो इनकी कैटेगरी को हम प्लैंकटॉन्स में शामिल करते हैं। प्लैंकटॉन्स इन्वर्टिब्रेट्स में बहुत सारी जगह आपको देखने को मिलते हैं, जैसे आर्थ्रोपोडा में भी आपको देखने मिलते हैं, रोटीफेरेंस भी, अ, प्लैंकटॉन्स है। अब ये तो बात हुई एनिमल सिस्टम की, जिनको हम जू प्लैंकटॉन्स के नाम से जानते हैं। एक टाइप और होता है जिनको हम फाइटोप्लैंक्टॉन्स कहते हैं, फाइटो प्लैंकटॉन के नाम से जानते हैं, यानी ऐसे प्लैंकटॉन जो कि प्लांट्स होते हैं तो उनको फाइटोप्लैंक्टॉन्स कहते हैं। क्योंकि यहाँ पर हम एनिमल्स की बात करें तो यहाँ एक तरह के ये जू प्लैंकटॉन होते हैं और ये फ्रेश वाटर में पाए जा रहे हैं। अब हम इसका सिग्निफिकेंस अब हम वापस समझते हैं। Rotiferans an important part of the fresh water zooplankton. ये एक तरह के, अ, प्लैंकटॉन होते हैं जो कि फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं। Being a major food source, जो कि एक मुख्य भोजन का सोर्स होते हैं, and with many species also contributing to decomposing of the soil organic matter, जो कि जो सोइल में जो ऑर्गेनिक मटेरियल है उसको इनऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट करने का भी इनका काम होता है। तो rotiferans consider the planktonic animals, rotiferans को हम प्लैंकटोनिक एनिमल्स के रूप में जानते हैं। तो क्योंकि जब फूड चेन जो होती है स्टार्टिंग वो फाइटोप्लैंक्टन्स, फिर उसके बाद में जू प्लैंकटन, तो फाइटोप्लैंक्टन को लेने वाले या हम यूँ कहें कि ये, आ, प्राइमरी फूड सोर्स के रूप में फूड चेन में इनका योगदान होता है। तो ये बात हुई, अ, रोटीफेरा के सिग्निफिकेंस के बारे में, जो कि प्लैंकटन्स के रूप में इनको यूज़ किया जाता है। और इस वीडियो में हमने समझा कि Phylum Rotifera के जनरल कैरेक्टर्स क्या होते हैं और हमने थोड़ा सा इसका क्लासिफिकेशन के बारे में जाना। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you, thank you to all for your support. Thank you.